नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने YouTube channel thoughts of youth में। तो MHTCET के जो रिजल्ट है, उस रिजल्ट में कोई स्कैम हुआ है क्या? क्या उस रिजल्ट में कोई गलती हुई है क्या? कुछ स्टूडेंट के जो Percentile है वो क्यों कम आए, किस स्टूडेंट के Percentile क्यों ज़्यादा आए, मार्क्स सेम होते हुए भी Percentile कम ज़्यादा क्यों हुए? तो इसके सारे सवाल जो है वो इसी वीडियो में आपको मिलेंगे। तो एक बात समझ लीजिए कि अभी एक सवाल उठ रहा है MHTCET पर कि MHTCET में स्कैम हुआ है क्या? तो एक बात समझ ले, लॉजिक समझिए कि अगर दो स्टूडेंट हैं, एक ने फर्स्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम दी और एक ने सेकंड शिफ्ट में एग्ज़ाम दी, तो फर्स्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम देने वाले को भी 50 मार्क आए और सेकंड शिफ्ट में एग्ज़ाम देने वाले को भी 50 मार्क्स आए। अभी अभी क्या हो गया कि देखिए, जो फर्स्ट शिफ्ट में उसने एग्ज़ाम दी उसका जो Percentile है उसका Percentile 50 से 60 में Percentile आया और सेकंड शिफ्ट वाले का जो Percentile है वो 8 Percentile या 10 Percentile या 16 Percentile आया। अभी इतना डिफरेंस क्यों? इतना डिफरेंस तो आ, हो ही नहीं सकता क्योंकि परसेंटेज मार्क्स तो सेम है, लेकिन तो इसी वजह से MHTCET पे डाउट्स आ रहे हैं। MHTCET पे आ, जो है बच्चों के जो आ, सवाल है, सवाल उठ रहे हैं कि कहीं स्कैम तो नहीं हुआ है ना MHTCET पे। तो देखिए कि MHTCET exam में कोई स्कैम नहीं हुआ है। अब कैसे? तो एक बात समझ लीजिए कि आपका रिजल्ट कैसे लगता है, उसका जो है, उसका जो कैलकुलेशन है, वो कैलकुलेशन मेरे पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि होता क्या है कि जब आप एग्ज़ाम देने जाते हैं तो उस शिफ्ट जो होती है, जो शिफ्ट होती है, उस शिफ्ट का टॉपर दिखा जाता है और उस टॉपर के पीछे कितने स्टूडेंट्स हैं वो देखी जाती है। जिसका टॉपर है वो टॉपर को 100 Percentile दिए जाते हैं और उसके बेसिक पे जो बाकी के स्टूडेंट्स है उसी के Percentile निकाल जाती है। तो आपका जो परसेंट है, आपके जो मार्क्स है, तो आपके मार्क के पीछे कितने स्टूडेंट्स है उसके हिसाब से आपका Percentile निकलता है। ये ये जो बात है, ये बात मैंने अपने पिछले वीडियो में भी बताई थी। उसका जो लिंक है वह डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसका लिंक जाके आप देख सकते हैं कि किस तरह से Percentile निकाले। अब क्या हुआ है कि कुछ स्टूडेंट्स हैं जिनके मार्क्स 50 आए और दूसरे जो स्टूडेंट्स हैं उनके मार्क्स भी 50 आए, लेकिन इसका जो Percentile है फर्स्ट वाले स्टूडेंट का वो आया है 60 से 70 के बीच में और दूसरा का Percentile आया वो सिक्स से एट से ट्वेल्व के या फिफ्टीन के दरमियान आया है। तो अभी वो एट से फिफ्टीन के दरमियान में जो स्टूडेंट आया है तो उसके मन में डाउट आ रहा है कि देखिए मेरा मार्क्स तो 50 आया, मेरे फ्रेंड का भी मार्क 50 आया, लेकिन इतना इतना डिफरेंस कैसे हो सकता है? और जे डबल ई का जो इतने है तो इतना डिफरेंस तो नहीं है, लेकिन मेरा MHTCET का कोई फ्रॉड तो नहीं है। ऐसे सवाल जो है वो नॉर्मली है, आ जाएंगे बच्चों के बीच में। लेकिन उसका जो कैलकुलेशन मैंने आपको बताया कि किस तरह से उसका कैलकुलेशन निकालते हैं, तो उसी के हिसाब से जो है तो उसका कैलकुलेशन निकाला गया है। तो देखिए कि ऐसा कुछ नहीं है कि स्कैम वगैरह कुछ हुआ है, तो ऐसी कुछ बात ही नहीं है। लेकिन देख-, देखिए कि MHTCET का जो, अ, रिजल्ट निकालने का, जो Percentile निकालने का जो, जो भी स्टेप है या एग्ज़ाम पैटर्न है, वो एग्ज़ाम पैटर्न कहीं ना कहीं तो गलत है। लेकिन, अ, अभी क्या कह सकते हैं, उस एग्ज़ाम पैटर्न से आपका रिजल्ट निकलता है तो उसी को आपको कंसिडर करना पड़ेगा और उसी के हिसाब से आपको जो है आपको देखना पड़ेगा कि अब आपके रैंकिंग में कितने परसेंटेज से और कि-, उस पे, उस बेसिस पे आपको अभी कौन सा कॉलेज लगेगा। तो अभी आपको अपनी जो कॉलेज लिस्ट है तो कॉलेज लिस्ट अभी निकालनी पड़ेगी। तो आपके मन में एक डाउट्स जो आ रहा है कि MHTCET में कुछ स्कैम हुआ, वो हुआ है या नहीं, तो वो डाउट है, वो डाउट अभी आप अपने मन से निकाल लीजिए, उसमें कोई ऐसा स्कैम वगैरह नहीं हुआ है। लेकिन एक बात समझ लीजिए कि जो पैटर्न है MHTCET को कहीं ना कहीं बदलना चाहिए, अ, क्योंकि बच्चों जो है कि देखिए कि बहुत अभी स्टूडेंट्स है शिफ्ट के वजह से उनकी जो Percentile है Percentile में कुछ ना कुछ तो, अ, कमी आ गई है और उस कमी की वजह से कई स्टूडेंट के जो है कॉलेज भी कम ज़्यादा हो सकते हैं। मतलब कि बगिए देखिए कि जिसके Percentile ज़्यादा है उसको तो अभी कॉलेज अच्छा निक-, मिलेगा ही, लेकिन जिसके कम है उसको अभी कॉलेज में है, अ, एडमिशन मिलने में बहुत दिक्कत आ सकती है। तो देखिए कि, अ, होता क्या है कि Percentile निकालने के बहुत बड़े फार्मूले हैं, अ, जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक जो फार्मूला है कि आपके मार्क कंसिडर किए जाते हैं, टोटल आपका जो पर्सन जो टॉपर है उसके मार्क कंसिडर किए जाते हैं और आपके पीछे कितने स्टूडेंट्स हैं उनके मा-, अ, उनके जो नंबर्स है वो नंबर्स कंसिडर करते हैं और उसके फार उस Percentile का जो फार्मूला है Percentile का फार्मूला निकालते हैं। तो देखिए कि नाराज़ मत हुए, जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिनके लो Percentile आए हैं तो लो Percentile के स्टूडेंट के लिए मैंने वीडियो बनाया है कि किस तरह से आपको, अ, कौन-कौन से कॉलेज डालने हैं, या अभी देखिए कि ड्रॉप, अ, करना तो आपके हिसाब से सही होगा या गलत होगा वो आपकी स-, आपका समझ है, लेकिन मेरे हिसाब से तो अभी देखिए कि कोरोना का, अ, पेंडिंग पीरियड है, अगर एक सेमेस्टर भी आपका ऑनलाइन अगर, अ, हो जाता है, मतलब गारंटी तो नहीं है लेकिन हो जाता है, तो देखिए कि आपको ही फ़ायदा होगा। फर्स्ट सेमेस्टर आपका यूँ ही निकल जाएगा, वैसे, अ, तो फिर ड्रॉप लेने का कोई फ़ायदा नहीं। कॉलेज देखिए अच्छा मिलेगा आपको, उसका कोई, अ, सवाल आपके जो मन में है वो निकाल दीजिए, क्योंकि, अ, कॉलेज में अभी ये जो Percentile आया है वो Percentile के हिसाब से तो देखा जाएगा कि जो कंपटीशन है वो पुणे और मुंबई दोनों में बहुत टफ कॉलेज की जो कंपटीशन होगी। बाकी के जो कॉलेज है इन बाकी की यूनिवर्सिटी में इतना डिफरेंस, अ, नहीं होगा, इतना कट ऑफ नहीं बढ़ेगा, लेकिन पुणे यूनिवर्सिटी में और मुंबई यूनिवर्सिटी में कट ऑफ बढ़ेगा। लेकिन एक बात आप समझ लीजिए कि ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिनके Percentile बहुत कम आए हैं, बहुत स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके Percentile 60 टू 80 के बीच में है, इतना आप ध्यान में रखिए। कुछ परसेंट, कुछ बच्चों के Percentile जो है वो 50 से 60 के बीच में है, मतलब बहुत स्टूडेंट है कि जिनके Percentile जो लो Percentile आया है, तो ड-, तो ऐसे घबराहट की बात नहीं है और घबरा जाने का नहीं, क्योंकि देखिए अभी आपको सिर्फ फोकस करना है कि मेरे जो Percentile है उसके हिसाब से पिछले साल का कट ऑफ कैसा है, उसकी जो कॉलेज लिस्ट है वो आपको निकालनी है। किस तरह से निकालनी है तो मैंने उसका वीडियो भी आपको, अ, बताया है, उसका वीडियो आप जा सक-, जाके देख सकते हैं। तो देखिए कि उस तरह से आपको कॉलेज निकालना है और उसी तरह से आपको प्रैक्टिस करना है कि अभी आपको सोचना है कि जब तक रजिस्ट्रेशन स्टार्ट नहीं हो जाता तब तक आपको पूरे आपके लिए लिस्ट है कॉलेज की, उस कॉलेज की लिस्ट को आपको निकालना है। तो देखिए कि जो मन में आपके डाउट्स था कि MHTCET में कोई फ्रॉड हुआ है क्या, तो उसकी जो, अ, पूरी डिटेल्स है वो डिटेल्स मैंने आपके सामने रखी है। अभी आपका उस पर क्या कमेंट्स है वो कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि MHTCET का पैटर्न ऐसा ही होना चाहिए या कुछ इसमें चेंजेस होने चाहिए। तो ऐसे ही जो वीडियो होते हैं, जो वीडियोस हम लेके आते हैं जिसमें बच्चों को, अ, सही नॉलेज और सही तरीके से उनके जो, अ, उनका जो, अ, माइंड सेट है वो माइंड सेट, अ, किया जाए, उनके जो Admission Process के लिए उन्हें तैयार किया जाए। तो ऐसे ही वीडियोस को हम लेके आते हैं। तो, अ, ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो हमारे साथ है जो CET के जो स्टूडेंट्स हैं, कई स्टूडेंट जो है जो बिहार, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के हैं, तो उनके वजह से हमें हिंदी में बात करनी पड़ती है। लेकिन जो हमारा चैनल है वो हमें मराठी में ओपन किया था, लेकिन कुछ स्टूडेंट जो है उनके, अ, रिक्वेस्ट की वजह से मैं हिंदी में जो वीडियो है वीडियो बना रहा हूँ। तो जय हिंद, जय महाराष्ट्र विद्यार्थी मित्रांनो।